कॉन्सेप्ट और states of matter. States of matter में सिर्फ up to Dalton's law of partial pressure, क्योंकि बेटा जेईई मेंस में क्वेश्चन आया है यहां तक, तो आपको यहां तक तो एक बार रिवाइज करना ही पड़ेगा। ये चैप्टर हटा दिया गया है, हाँ रियल गैस एनालिसिस हटा दी गई है, अच्छी बात है, लेकिन Dalton's law of partial pressure तक आपको आना चाहिए। Dalton's law of partial pressure तक तो आना ही चाहिए, क्योंकि उसके बिना इक्विलिब्रियम भी सॉल्व नहीं होता। तो स्टेट्स ऑफ मैटर आपको रिवाइज करना है। डे वन पे छोटा सा चैप्टर मोल कॉन्सेप्ट से शुरू करेंगे, प्लस स्टेट्स ऑफ मैटर। किसने मुझे बोला सर एआईटीएस के हिसाब से कराओ, बेटा एआईटीएस के हिसाब से अब करने का फायदा नहीं, क्योंकि अप्रैल मंथ चल रहा है, मई में एग्जाम है, तो अब आपको तो बस चैप्टर और उसके साथ चलना है। एआईटीएस तो आप साइड बाय साइड अब फुल सिलेबस भी देते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आप तैयार होके आइए दो क्वेश्चंस, दो चैप्टर्स के साथ, ये दो चैप्टर्स के साथ तैयार होके आइए। देखिए मैंने एक चैप्टर, एक चैप्टर, एक चैप्टर, एक चैप्टर, थर्मोडायनेमिक्स थर्मोकेमिस्ट्री के साथ अपने आप में एक बड़ा चैप्टर है, तो उसको मैंने अकेला रख दिया। केमिकल और आयनिक इक्विलिब्रियम रख दिया है, सॉल्यूशन और केमिकल काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ये चार छह दिन का प्लान है। सर ये जो डे वन है, ये डे वन कल से चालू हो जाएगा। डे वन अपने पास ये जो है फोर्थ अप्रैल को किया जाएगा, ये फोर्थ अप्रैल को स्टार्ट होगा मॉर्निंग में आपके पास, आपको नोटिफिकेशन चला जाएगा। फिफ्थ अप्रैल को ये करेंगे। सिक्स्थ अप्रैल को एक प्रॉब्लम आई है, सिक्स्थ अप्रैल को एक प्रॉब्लम क्या आई है, ठीक है, सिक्स्थ अप्रैल को, सेवेंथ को बहुत सारे लोगों का रियल टेस्ट है जो पीडब्ल्यू कंडक्ट कर रहा है, तो सेवेंथ अप्रैल को पूरा टेस्ट है, तो सिक्स्थ अप्रैल को हम लोग सैटरडे क्लास नहीं करेंगे, क्योंकि सैटरडे को क्लास करने से लॉस हो जाएगा बहुत सारे बच्चों को जो रिवाइज करना चाहते हैं, तो सिक्स्थ अप्रैल को क्लास नहीं होगी। फोर्थ और फिफ्थ को पहले दो दिन में हम ये चार चैप्टर अपना फिनिश करेंगे कल और परसों में। आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस के मूड से आइएगा, मैं सच बता रहा हूं, सिर्फ फॉर्मूला पढ़ के आइएगा, यहां मजा आएगा। क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे, सीखेंगे, सिखाएंगे और चले जाएंगे, बस यही काम करना है। उसके बाद जिन लोगों को लगता हो कि सर थर्मोडायनेमिक्स के साथ साथ यहीं पर प्रैक्टिकल वाला पार्ट, प्रैक्टिकल वाला पार्ट, प्रैक्टिकल जो प्रैक्टिकल फिजिकल वाला पार्ट है, जो टाइट्रेशन इन सब का है, वो वाला पार्ट मैं लैब मैनुअल के साथ पढ़ाऊंगा भी और उसी के साथ साथ क्वेश्चंस भी बताऊंगा। रेडॉक्स कर चुके होंगे तो नॉर्मेलिटी ये सब हम रिवाइज कर चुके होंगे, तो ये वाला पार्ट यहीं पर कराऊंगा डे थ्री पे। ये पार्ट हमारा मतलब जो मुझे कैलेंडर देख के लग रहा था कि हम लोग फोर्थ के बाद, एक मिनट, फोर्थ के बाद इलेवेंथ को, इलेवेंथ अप्रैल को ये करेंगे। थोड़ा ये क्लास थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि इसमें सबके कम से कम थर्मोडायनेमिक्स से चालीस पचास तो क्वेश्चन होंगे ही होंगे। और दूसरी बात भाई, यहाँ पे टाइम देख के दो घंटे का मैं स्लॉट बोल ही नहीं रहा हूँ, मैं दो घंटे के बदले ढाई घंटा चार घंटा जितना भी हो, जब तक तुम्हें कॉन्फिडेंस नहीं नहीं आएगा टॉपिक पे, मैं चालीस क्वेश्चन आऊंगा। ऐसे मैं कोशिश करूंगा जल्दी जल्दी खत्म करूं। क्यों? क्योंकि क्वेश्चंस ज्यादा का मतलब ये नहीं कि टाइम ज्यादा लूंगा, मैं डिस्कशन उतना ही बताऊंगा जितना एग्जाम हॉल में बताया जाता है। आपको बस रियलाइज कराता चलूंगा कि आपको और प्रैक्टिस में कैसे कैसे इंप्रूव करना है, किस तरह की चीजें करनी है। अब पूरा थ्योरी पढ़ने वाले नहीं, क्योंकि ऑलरेडी क्लास में हमने कर रखा, आप इस बैच में तो कर ही चुके हो। देखिएगा प्रैक्टिकल physical chemistry में ये आ जाएगा। केमिकल और आयनिक इक्विलिब्रियम फिर ट्वेल्थ अप्रैल को कर लेंगे, ट्वेल्थ अप्रैल को कर लेंगे। अब ये अपने पास थर्टींथ अप्रैल को ये हम लोग सुबह सुबह निपटा सकते हैं, थर्टींथ अप्रैल को ये हम लोग कर लेंगे। और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री अगर होगा तो संडे को करके खत्म कर देंगे। उस टाइम का सिलेबस शेड्यूल नहीं पता कि संडे को क्या होगा। अगर कुछ ऊपर नीचे हुआ, फॉर एग्जांपल जैसे जहां तक मुझे पता है नाइन्थ अप्रैल को आ, शायद ईद है, तो चलो उस दिन तो क्लास नहीं होगी, लेकिन शायद पता नहीं किसी एक दिन तो कुछ छुट्टी उट्टी हो रही थी, तो उस दिन मैं देखूंगा, अगर होगा तो मैं आपके साथ लंबा सेशन ले लूंगा। उसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मान लो अगर फोर्टीन्थ को किया, जब भी किया, ऐसे आपको डे, डे वाइज वाइज मैं बताता जाऊंगा, जैसे जैसे प्रूव करता जाऊं कि हाँ यार ये चीजें हो रही है। मेरी और भी क्लासेस चल रही हैं, इसीलिए लेक्चर थोड़ा डिले हुआ है, जो समरी लेक्चर आने में डिले इसीलिए हुआ क्योंकि यार ऑलरेडी तुम लोगों को लगता होगा कि अरे सर एक क्लास लेके आप चले गए, ऐसा नहीं है, भूला नहीं हो यार, मेरा मतलब पहला प्यार है तुम लोग, ठीक है, तो तुम लोगों को कैसे भूल सकता हूँ मैं। लेकिन हाँ ये कि यार क्लासेस बहुत सारी होती हैं तो दिमाग में रहता है। जैसे अभी मैंने सोचा हुआ है कि यार मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस दूंगा ना जो बच्चा आए उसको लगे कि हाँ यार मजा आया, कुछ सीख के गए। ऑलरेडी आप ऑलरेडी सब लोग revision कर रहे हैं, ऑलरेडी सब कुछ सब लोग मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन मेरा काम है कि और ज्यादा उस मेहनत को और अच्छा करना, एग्जाम हॉल के लिए प्रिपेयर करना, चाहे वो असर्शन रीजन के क्वेश्चंस हों, चाहे जेईई मेंस के क्वेश्चंस हों, चाहे जो जो मुझे अच्छा लगेगा मैं सब लेके आऊंगा, ठीक है। साथ में सीखेंगे, साथ में प्रैक्टिस करेंगे, मजा आएगा। मतलब ऐसा होना चाहिए यार अपने पास, मतलब अपना होना चाहिए। मेरा तो बस थोड़ा टाइम का ऊपर नीचे हो रहा था, मैं तो चाहता तो मैं दो से पांच ही सोच रहा था कि ले जाऊं क्लास, बट थोड़ा सा कुछ चीज़ों के रिस्ट्रिक्शंस आ गई, फिर मैं छोड़ो छोड़ दिया, ठीक है। डे सिक्स पे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करेंगे, फिर उसके बाद डे सिक्स के बाद डे सिक्स के ऑनवर्ड डे टेन डे सेवन जितने भी अब क्लास लूंगा इसके बाद वो फुल physical chemistry की क्लास लूंगा, उसमें पचास क्वेश्चन लेके आऊंगा, चालीस क्वेश्चन लेके आऊंगा। उसके बाद भैया मैं आपसे टॉपिक वाइज नहीं पूछूंगा, मैं चालीस पचास क्वेश्चन लेके आऊंगा। और मैं इसको revision प्लानर सिर्फ पहले छह दिन का बता रहा हूं, इसके बाद का revision प्लानर अब आपके हिसाब से किसी भी दिन मैं बोल दूंगा, आपको आना पड़ेगा और पूरी physical chemistry के साथ साथ बैठना पड़ेगा, revision करना पड़ेगा, ठीक है। जो फोर पॉइंट सिक्स पॉइंट जिसमें ऑर्गेनिक करा रखी है उन लोगों को टेंशन नहीं लेनी, पता चला तुम कमेंट कर रहे हो सर हमारी ऑर्गेनिक की revision कब होगी, हो जाएगी, तुम्हारी भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की revision अभी प्लान कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे वहां सिलेबस कंप्लीट होगा हो जाएगा, यहाँ सिलेबस कंप्लीट हो गया है तो यहाँ पर physical chemistry की revision प्लानिंग चालू हो गई है, ठीक है। सिर्फ छह दिन में आपके पूरे चैप्टर्स करा दिए जाएंगे। उसके बाद उसके बाद day seven onward, day seven onward जितना भी होगा उसमें पूरा का पूरा हो सकता है किस दिन ऑर्गेनिक भी लेके आ जाऊं, हाँ नहीं, physical chemistry के ही सारे क्वेश्चंस लेके आऊंगा और आपके साथ डे सेवन से आप लगातार प्रैक्टिस करेंगे टिल your exams. मतलब हर एक दिन कुछ ना कुछ सीखते जाएंगे। जैसे ही मुझे मौका मिलेगा मैं आप लोगों के साथ, जैसे ही मेरे कुछ बैचेज और खत्म होंगे, हो सकता है मैं ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे किसी और दिन भी आ जाऊं, आपको एक दिन पहले बताऊंगा, फुल यहां के बाद एक दिन पहले बताऊंगा आपको, आपको पूरा का पूरा प्रिपेयर होके आना है। मैं चाहता हूं सब लोग समरी लेक्चर देखें और चीजें रिवाइज करके आए, मोल कॉन्सेप्ट और स्टेट्स ऑफ मैटर करके आइए। कल फोर्थ अप्रैल को हम लोग ये क्लास करने वाले हैं, फोर्थ अप्रैल को ये क्लास होने वाली है और फिफ्थ अप्रैल को ये क्लास होने वाली है। तो सर आप लोगों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, पढ़ के आइए, आराम से revision करके आइए, क्योंकि बहुत नई नई चीजें आपको देखने को मिलेंगी, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे, हर बार कुछ नया मिलने वाला है, ठीक है, और सीखने को बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है ना। तो बस छह दिनों में पूरा चैप्टर रिवाइज करेंगे, पूरी physical chemistry रिवाइज करेंगे और सातवें दिन से आप प्रिपेयर्ड रहिए। किसी भी दिन कोई भी आपसे पूछ ले, और होता है ना कि सर पंकज सर ने भी आके फिजिकल क्वेश्चन पूछा तो दे धड़ाधड़ बता दो, ठीक है। तो ऐसी revision करनी है, ऐसा प्रैक्टिस करना है। एक महीना और बचा है बेटा, इसमें हम सब लोग मिलकर साथ चलते हैं, पांच मई को सेलिब्रेट करना है, ठीक है ना। तो बस एक महीना, चाहे जब बोला जाए, जैसे बोला जाए, जो टीचर जब बुलाए, अगर आप खुद से revision नहीं कर पा रहे, अगर आप खुद से नया कुछ नहीं कर पा रहे, तो आप हम पे भरोसा रखिए, हर एक टीचर आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसा लेके आएगा जहां पर आपको नया क्वेश्चंस, नए तरीके के क्वेश्चंस मिलेंगे और उसको आप इंजॉय करेंगे, सीखेंगे। ओके, पक्का। तो ज़्यादा लंबा नहीं है ये वीडियो, छोटा सा है, और किसी भी बैच से आओ कोई फर्क नहीं पड़ रहा, चाहे क्रैश कोर्स किया हो, चाहे तुम किसी भी बैच से आए, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये हमारा प्यारा बैच है, इसी में revision करना है, सब कुछ अच्छे से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। ये बोल तो रहा हूँ मैं, लेकिन मुझे पता है अभी मेरे पास खजाना कहाँ कहाँ से निकालना पड़ रहा है मुझे क्वेश्चंस, बट हाँ मज़ा आएगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं जल्दी ही, बहुत दिनों बाद आया हूँ मैं इस बैच में, हाँ रिकॉर्डेड ही आया हूँ, कल से आ रहा हूँ लाइव, ठीक है। तो कल से मिलते हैं क्लास में, तब तक पढ़ाई करते रहो, एंजॉय करते रहो।